Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम ट्रांसफार्मर से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। पिछली वीडियो में हमने लगभग 40 प्रश्नों को डिस्कस किया था। यदि आपने पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर जरूर देखें। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 है, कितनी क्षमता के ट्रांसफार्मर नेचुरल एयर के द्वारा ठंडे होते हैं? तो इसका राइट आंसर है 500 केवीए तक। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में भरा ऑयल किसका कार्य करता है? तो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जो ट्रांसफार्मर में ऑयल भरा होता है वो किस चीज़ का कार्य करता है। तो पहला तो ऑयल हमारा कूलेंट का काम करता है और साथ ही साथ जो हमारी बाइंडिंग होती है उसके लिए इंसुलेटर का भी काम करता है। तो आपका आंसर होगा कूलेंट तथा इंसुलेटर। अगला क्वेश्चन है, करंट ट्रांसफार्मर सीटी में प्राइमरी टर्न की संख्या आमतौर पर कितनी होती है? तो जो हमारा करंट ट्रांसफार्मर होता है उसकी प्राइमरी बाइंडिंग में एक से पाँच जो बाइंडिंग होती है उसकी संख्या एक से पाँच होती है। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में किस प्रकार के ऑयल का प्रयोग किया जाता है या ट्रांसफार्मर में किस प्रकार का ऑयल भरा होता है? तो इसका राइट आंसर है खनिज तेल या फिर मिनरल ऑयल इसको बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, केवल एक बाइंडिंग वाला ट्रांसफार्मर क्या कहलाता है? तो सिर्फ एक बाइंडिंग वाला ट्रांसफार्मर ऑटो ट्रांसफार्मर के नाम से जाना जाता है। आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर ऑयल का फ्लैश पॉइंट न्यूनतम कितना होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है 140 डिग्री सेल्सियस। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ऑटो ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका राइट आंसर है सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न वोल्टता की एसी आउटपुट सप्लाई प्रदान करने वाले ट्रांसफार्मर का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है बैरियक ट्रांसफार्मर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर का क्या काम होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑयल के टेम्परेचर में परिवर्तन के कारण तेल के प्रसार और संकुचन की देखभाल करना। ठीक है, जो हमारा कंजर्वेटर टैंक होता है, आपने ट्रांसफार्मर में देखा होगा कि ये मान लीजिए आपका ट्रांसफार्मर है तो यहाँ पे कंजर्वेटर टैंक लगा होता है। ठीक है, तो ये क्या करता है, जब हमारा ट्रांसफार्मर का ऑयल, जैसे मान लीजिए ट्रांसफार्मर हीट हो गया, इसके ऑयल में प्रसार हुआ तो इस कंजर्वेटर में हमारा ऑयल चला जाता है। और जैसे ही मान लीजिए हमारा ट्रांसफार्मर ठंडा हो गया तो ऑयल की कमी को पूरा करने के लिए इस कंजर्वेटर से ऑयल यहाँ ट्रांसफार्मर टैंक में वापस आ जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अधिक मान की धारा या करंट को नापने के लिए कौन सा ट्रांसफार्मर प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है करंट ट्रांसफार्मर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग का फे, फेज डिफरेंस कितना होता है? तो ट्रांसफार्मर, जो ट्रांसफार्मर हमारा होता है उसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है और सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उनका फेज डिफरेंस जो होता है वो 180 डिग्री का होता है। ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, करंट ट्रांसफार्मर सीटी किस प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है? तो जो हमारी सीटी होती है वो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, क्योंकि आपने देखा होगा जो हमारा सीटी होता है इसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है उसमें टर्न काफ़ी कम होते हैं, एक से पाँच तक ही टर्न होते हैं। ठीक है, और सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्न ज़्यादा होते हैं। तो अगर प्राइमरी में टर्न कम है, सेकेंडरी में टर्न ज़्यादा है, तो वैसे भी हमारा ट्रांसफार्मर क्या कहलाएगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहलाएगा। तो हमारा जो सीटी होता है वो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। ठीक है, अगर हम बात करें कि प्राइमरी ट्रांसफार्मर सीटी जो होता है, सीटी के प्राइमरी ट्रांसफार्मर में जो बाइंडिंग होती है वो कैसे होती है, तो यहाँ पे उसका आंसर होगा कि जो प्राइमरी बाइंडिंग होती है उसमें कम लपेट और मोटे तार की होती है। ठीक है, ये क्वेश्चन कभी कभी पूछा भी जाता है, तो आप लोग याद रखिएगा कि सीटी के प्राइमरी बाइंडिंग में जो बाइंडिंग होती है उसमें कम लपेट होंगे, मतलब कम टर्न होंगे और उनकी जो वायर होगी वो काफ़ी मोटा होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि एक ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्न की संख्या को दोगुना कर दिया जाए और प्राइमरी वोल्टेज आधा कर दिया जाए तो सेकेंडरी वोल्टेज पे क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। देखिए इस क्वेश्चन में कहना चाह रहे हैं कि कोई ट्रांसफार्मर है, कोई ट्रांसफार्मर है, ठीक है, मान लीजिए कोई भी ट्रांसफार्मर हो, यदि उसके सेकेंडरी वाइंडिंग में क्या कर रहे हैं, टर्न की संख्या को दोगुना कर दे रहे हैं। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर है और यहाँ पे इन्होंने क्या किया, सेकेंडरी वाइंडिंग मान लीजिए इसमें दो टर्न थे, प्राइमरी वाइंडिंग में मान लीजिए सिंगल टर्न थे, तो इन्होंने क्या किया है, सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्न की संख्या को दोगुना कर दिया और प्राइमरी वाइंडिंग में टर्न की संख्या को आधा कर दिया है। तो इससे क्या होगा, जो हमारी वोल्टेज होगी उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो वोल्टेज पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, मान लीजिए पहले इनपुट हम इसको कितना दे रहे थे, सौ वोल्ट दे रहे थे और इसका आउटपुट हमें कितना मिल रहा था, 200 वोल्ट मिल रहा था। उसके बाद यहाँ पे क्या किया गया कि प्राइमरी वाइंडिंग में टर्न की संख्या को हाफ कर दिया गया और सेकेंडरी वाइंडिंग में ज़्यादा कर दिया गया। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, वोल्टेज को हमने हाफ कर दिया, अब हम यहाँ पे 50 वोल्ट इसको सप्लाई दे रहे हैं तो भी हमें जो आउटपुट मिलेगा वो पूरा 200 वोल्ट मिलेगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर या फिर विभव परिणामित्र किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है। ठीक है, तो जो हमारा विभव परिणामित्र होता है वो कैसा ट्रांसफार्मर होता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग में प्रेरित ईएमएफ किस पर निर्भर करती है या किस पर निर्भर करता है? तो आपका राइट आंसर होगा टर्न की संख्या पर। अगला क्वेश्चन है, अधिक मान के वोल्टेज को नापने के लिए कौन सा ट्रांसफार्मर उपयोग किया जाता है? तो ज़्यादा ज़्यादा मान के वोल्टेज को नापने के लिए ट्रांसफार्मर जो यूज होता है उसको हम लोग बोलते हैं पीटी या फिर आप कह सकते हैं पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। अगला क्वेश्चन है, सिंगल फेज या थ्री फेज चालू लाइन पर विद्युत धारा नापने के लिए कौन सा यंत्र उपयोगी होता है? तो इसका नाम होता है क्लिप ऑन टेस्टर। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पावर ट्रांसफार्मर की दक्षता या क्षमता कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर होगा 2000 केवीए से 20000 केवीए तक, ठीक है। तो जो हमारी पीटी होती है उसकी क्षमता की बात की जा रही है कितनी होती है, तो 2000 केवीए से 20000 केवीए तक होती है। अगला क्वेश्चन है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का उपयोग कहाँ किया जाता है? मतलब पीटी ट्रांसफार्मर का यूज कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर है यंत्रों और रिलेज में होता है। अगला क्वेश्चन है, थ्री फेज ट्रांसफार्मर में कुल बाइंडिंग में थ्री फेज ट्रांसफार्मर में कुल बाइंडिंग में कुल कितनी बाइंडिंग होती है? देखिए यहाँ पे पूछना चाह रहे हैं कि जो हमारे थ्री फेज ट्रांसफार्मर होते हैं उसमें जो बाइंडिंग की जाती है उसमें टोटल कितने बाइंडिंग होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा उसमें छः बाइंडिंग होते हैं, ठीक है, क्योंकि प्राइमरी में भी तीन बाइंडिंग हो गए और सेकेंडरी में भी तीन बाइंडिंग हो गए, तो हमारा कितना हो जाएगा, छः बाइंडिंग टोटल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर के किस भाग में अधिकतम ऊष्मा उत्पन्न होती है? तो इसका राइट आंसर है बाइंडिंग में उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है, सेल टाइप ट्रांसफार्मर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो सेल टाइप हमारे जो ट्रांसफार्मर होते हैं इनका उपयोग सिंगल फेज सप्लाई के लिए किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कभी कभी पोल पे आप क्या होता है, एक सिलेंडर टाइप का ट्रांसफार्मर ऐसे लगा होता है, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। तो ये हमारा कौन सा होता है, सिंगल फेज के लिए होता है, सप्लाई के लिए। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर के किस बाइंडिंग में सिंगल फेज सप्लाई निकाली जा सकती है? तो इसका राइट आंसर है स्टार बाइंडिंग, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ट्रांसफार्मर के कौन सी बाइंडिंग में सिंगल फेज सप्लाई का हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा ट्रांसफार्मर में दो प्रकार की बाइंडिंग होती है, इसको बोलते हैं हम लोग इस डेल्टा बाइंडिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे यहाँ पे थ्री फेज होते हैं, ठीक है, आर वाई बी होते हैं। लेकिन अगर आपका जो डेल्टा स्टार बाइंडिंग होता है कुछ इस प्रकार का होता है, ये आपका आर वाई आर हो गया, ये वाई हो गया, ये बी हो गया और यहाँ पे आपका न्यूट्रल होता है। तो इसी की बात कर रहे हैं कि कौन सी बाइंडिंग में हम सिंगल फेज सप्लाई ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने मान लीजिए आर से ले लिया एक, ठीक है, एक वायर को जोड़ दिया और यहाँ से न्यूट्रल हमने यहाँ से प्राप्त कर लिया, तो हमारा ये सिंगल फेज सप्लाई हमको मिल गया, ये आपका फेज हो गया, ये आपका न्यूट्रल हो गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, स्टार बाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर के किन भाग, कौन सा भाग सबसे अधिक गर्म होता है? ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा क्या? कॉपर बाइंडिंग, या फिर आप बाइंडिंग कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर के किस भाग को अर्थ से जोड़ा जाता है? तो ट्रांसफार्मर का ऐसा कौन सा भाग होता है जिसको अर्थिंग से जोड़ते हैं? तो न्यूट्रल बॉडी, न्यूट्रल पॉइंट और बॉडी को, ठीक है। अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आपके लिए है, ट्रांसफार्मर में क्या परिवर्तन करने का गुण नहीं होता है? ठीक है, यहाँ पूछा जा रहा है कि ट्रांसफार्मर किस चीज़ को परिवर्तित नहीं कर सकता है, तो इसका आंसर आपको comment में हमें बताना है। पहला इसका ऑप्शन है वोल्टेज, दूसरा शक्ति, तीसरा प्रतिबाधा, तीसरा धारा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।